जो आई खटा हुए है इस देश को बचाने के लिए खटा हुए है जैसा कि आप लोगों को मालूम है पूरा देश किछार से गुजर रहा है महंगाई बेरोजगारी बढ़ती जा रही है जब कोई सुधार होता है तो जनता को समझाने के जुरूत रहे हुए आप जिनके लिए कानून ला रहे हो उन्हें आगए आपको समझाना पढ़ रहा है तो वाकली सुधार नहीं है यह दवनकारी योजना आपके नीती है उसकी कोई स्विकारिता नहीं बनकारी लोगों को आ अधिकारी रह चुके हैं जिनको अनुबह है जिनको मालूम है कि छे मैने की ट्रेणिंग परियाप नहीं होती है अगनी वीर के लिए वो सब इसका विरोग कर रहा है कि अधिक चुनाओ आपने मैनिफेस्टों में सरकार ने यह बी दावा किया कि कि अमने तीन करोड को रोजगार और स्वरजबार दे दिया और वहीं आकड़ा पांच करोड का बता रहे हैं तो कि तीन करोड को दे पांच करोड को देने वाले प्रदेश की आबादी जो है 24 पचेस करोड की है मतलब हर घर में और दो तीन लोगों को नोकरी दे चुके हैं तो जूट का पुलिंदा है सबको मालूम है बुरी स्थिती है रोजगार को लेकर अगर बुरे आहलात नहीं होते तो आपने देखा कि ग्रूप D, ग्रूप C की नोकरिया निकलती हैं बड़े बड़े लिखे लोग आवज़ें का पोस्ट दस होती है और आविदन करने वाले हजारों में होते हैं ऐसा क्यों माफियाओं को बुल्डोजर कर रहा है क्या आश्या आप नहीं तिखार रखते हैं कि यह गलग है सेरे और उनके घड़ पर बुल्डोजर चलता रहा है तो अमानुए व्याबार है सरकार को कानून के तहट चलना चाहिए समिधान के तहट चलना चाहिए सुप्रीम कोर्ट ने भी इनको लताड़ा है लेकिन यह अभी भी बात नहीं आई अशर चेंज अकर कि यह अधनीपत लोजिना को वापस नहीं जेती सेंटर गोवर्मेंट तो क्या किसार अंदोलन तरह यह चले अंदोलन यह सफिए अंदोलन मुद्व mentor किया हम अपने प्रस्थाब जंता के पीछ रख रहता है कि अंदोलन के बड़ी मिलिया समर्थन के जब कुई पूरा विश्वास है कि इतन आधभ बनाइंगे यह जोजना रख और जैन्थ जी बीजेटी और सरकार के लोग कह रहे हैं कि हमारी जो सरकार है वो किसान ही तैसी सरकार है तो क्या आपको लगता है कि बिल्कुल आय दुखनी हो गई और 15-15 लाग सब के खाक्ते में आ गए और 14 दिन में गन्य का दुखतान हो गया और किसी किसान के उत्रपरदेश इसमें बिश्टी कभी नहीं आ रहा है इस चारो पॉइंट पर आप त्यकिकात कर लो किकनी सचाई दूद का दूद पाने का पाने का पाने जो आए है युआ संवाट करने आए हैं युआ उसे बात करने आए हैं इनकी बात को ध्यान तो सुने और चागरी चरंटी अजिन चरंडी